नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं शुभे आपके साथ। bihar में विधानसभा चुनाव तो खत्म हो गए, लेकिन एक एक करके तमाम जो पार्टियां हैं उनकी तरफ से समीक्षा बैठक की जा रही है कि आखिर उनसे कहां भूल चूक हो गई। इसी कड़ी में कल नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav ने भी बैठक की। चुनाव के बाद ये राजद की पहली बैठक थी और इस दरमियान कई सारी बातों पर बातचीत की गई, कई सारे खुलासे भी हुए और बताया ये भी गया कि जो लोग भी भीतरघात किए हैं पार्टी के अंदर रहकर उन पर कड़ा एक्शन लिया जाएगा। साथ ही साथ tejashwi yadav ने bihar की जनता के बीच जाने का भी ऐलान किया और ये कहा कि हम धन्यवाद यात्रा करेंगे और साथ ही साथ किसानों के मुद्दे को लेकर भी tejashwi yadav काफी ज्यादा एक्टिव नजर आए। उन्होंने कहा कि मकर संक्रांति के बाद जब ठंड थोड़ी कम होगी तो उसके बाद हम किसानों के बीच जाएंगे और किसानों को लेकर कई सारी प्लानिंग tejashwi yadav ने की है। इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताते चले कि tejashwi yadav ने किसानों के मुद्दे को लेकर पहले से ही वो एक्टिव तो नजर आ ही रहे थे। शपथ ली थी उन्होंने गांधी मैदान के बाहर और ये कहा था कि इस काले कानून के खिलाफ हम हमेशा bihar ही नहीं देश भर के किसानों के साथ है। अब आगे की रणनीति उन्होंने किसानों को लेकर तैयार कर ली है। अब इसमें क्या-क्या प्लानिंग tejashwi yadav ने की है किसानों को लेकर, वो पूरी प्लानिंग हम आपको समझाने की कोशिश करते हैं। आपको बता दें कि patna में tejashwi yadav ने कहा है कि लोगों के बीच जाने से पहले हमें इस बात को समझना होगा कि ये किसान बिल आखिर क्या है, इसके नुकसान क्या है, हमें इस बिल का विरोध आखिर क्यों करना है। लालू प्रसाद यादव की पार्टी यानी राष्ट्रीय जनता दल bihar में मकर संक्रांति के बाद बड़ा आंदोलन करेगी। सोमवार को patna में आयोजित बैठक में tejashwi yadav ने कहा कि पार्टी मकर संक्रांति के बाद पूरे राज्य में एक साथ बड़ा आंदोलन करेगी। tejashwi yadav patna में पार्टी के विधायकों और चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशियों के साथ समीक्षा बैठक कर रहे थे। इस दौरान tejashwi yadav ने जहां लोगों से फीडबैक लिया तो वहीं उन्होंने कृषि कानून को लेकर भी अपनी मंशा साफ कर दी है। tejashwi yadav ने कहा कि ठंड कम होने और मकर संक्रांति के बाद किसानों के लिए राजद का बड़ा आंदोलन होगा। यह आंदोलन जिलावार किया जाएगा, जिसके लिए हमें अभी से तैयार होना है। हमें कृषि सुधार कानून को समझना होगा, क्योंकि जब हम ही इस कानून को नहीं समझेंगे तब लोगों को कैसे समझा पाएंगे। एमएसपी क्या है, कानून में कौन-कौन सी ऐसी बातें हैं जो किसानों को नुकसान पहुंचा रही है, उसे पढ़ना होगा और आम आवाम को बताना होगा, क्योंकि जब हम इसी कानून को नहीं समझ पाएंगे तो आम लोगों को आखिर क्या समझा पाएंगे। किसान सुधार कानून को समझाइए, पढ़िए और फिर लोगों को बताइए। आज जो कानून पीएम मोदी लेकर आए हैं, उससे पहले जो नीतीश जी लाए थे, राजद ने उस समय भी विरोध किया था। हम लोगों को किसानों के साथ मिलकर आंदोलन को और मजबूती देनी है। हम मकर संक्रांति के बाद जिलावार आंदोलन करेंगे। ये तमाम बातें tejashwi yadav ने कल समीक्षा बैठक के दौरान कही। इसके साथ ही हम आपको ये भी बता दें कि चुनाव के लिए अपने पार्टी नेताओं को तैयार रहने का निर्देश देते हुए Tejashwi Yadav ने ये तक कहा कि यदि आप ये सोच रहे हैं कि 2020 का चुनाव खत्म है तो अभी चुनाव नहीं होगा, तो आप इस बात को समझ लीजिए कि 2021 में भी विधानसभा का चुनाव हो सकता है, जिसके लिए हमें तैयार रहना होगा और अभी से ही वैसे लोगों को चिन्हित कर कार्रवाई करनी होगी जिन्होंने इस चुनाव में भीतरघात किया है। हमें तैयार होने की ज़रूरत है क्योंकि पता नहीं कब क्या हो जाए। उन्होंने कहा कि पार्टी मजबूत होगी तो सबका भला होगा, आपसी मतभेद और मनभेद मिटा पार्टी हित में ईमानदारी से काम करे। तो आपको बता दें कि tejashwi yadav ने किसानों को लेकर एक अच्छी खासी प्लानिंग तैयार कर ली है और ये कहा है कि आगे की रणनीति हमें पूरी तरीके से किसानों के मुद्दे को समझते हुए ही तैयार करनी है। उन्होंने पार्टी कार्यकर्ताओं से ये तक कहा है कि किसान बिल आखिर क्या है, उसमें क्या कमियां हैं जो किसानों के हित में नहीं है, उन तमाम बातों को पहले हमें समझना होगा, तभी हम किसानों को समझा पाएंगे। खास करके मिनिमम सपोर्ट प्राइस जैसी चीज़ें क्या होती है, उनसे किसानों को क्या नुकसान होगा, ये तमाम तरह की बातें सभी कार्यकर्ताओं को समझनी होगी, साथ ही साथ मुझे भी समझनी होगी, तभी हम आम जनता के बीच, किसानों के बीच जाकर इसको समझा पाएंगे। आपको बता दें कि एक तरफ जहां राजद इस तरह की प्लानिंग कर रहा है कि किस तरीके से सारी जो कमियां हैं कृषि कानून की वो किसानों के साथ सामने रखी जाए, तो दूसरी ओर भाजपा की ओर से ये चौपाल लगाए जा रहे हैं और लोगों को समझाया जा रहा है कि आखिर ये किसान बिल उनके हित में कैसे है। तो ये दोनों ही पार्टी के आपसी मतभेद है और दोनों ही ये बताना चाह रहे हैं, एक ये बताना चाह रहा है कि किसान कानून में क्या कुछ कमियां हैं, तो दूसरा ये बताने की कोशिश में लगातार लगा हुआ है कि किसान कानून बिल्कुल सही है किसानों के लिए। अब देखना ये है कि किसान बिल के विरोध में ये जो आंदोलन tejashwi yadav शुरू करने जा रहे हैं, इसका क्या रिजल्ट होता है। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation। नमस्कार।